Good morning students, today we are going to study about coding and decoding, okay? आज हम coding decoding करेंगे, ठीक है coding क्या होता है? Coding एक तरह का signal होता है, जो sender किसको भेशता है, receiver को भेशता है, ठीक है? तो sender जो code receiver को भेशता है, तो receiver उस code को decode करता है, okay? So let us start coding decoding. Coding Decoding Okay, now let us take first question, okay? अब नव दिस ताइप of question comes in coding and decoding, okay? In a certain code, teacher is written as this, अब देखिए कोई certain code है, code कर दिया है, teacher को इस तरह से लिखा गया है, okay? तो teacher को इस तरह से लिखा गया है, T-E-A-C-H-E-R को लिखा गया है, V-G-C-E-J-G-T, okay? How is a children written in that code? Children को कैसे लिखा जाएगा? इसी form of code में जैसे teacher को इस तरह से लिखा गया है, okay? And the option which are given is E-J-K-N-E-G-T-P, E-G-K-N-F-I-T-P, E-G-K-N-F-G-T-O and E-G-K-N-F-T-G-P, okay? It was asked in one of the competitive exam. अब देखिए इसको कैसे गारेंगे? सबसे पहले तो हमें जो relation दिया हुआ है, जैसे teacher को क्या लिखा है, वो लिख देंगे हम. teacher is written, teacher को लिखा है इन्होंने, V, G, C, V, G, C, E, J, G, T, okay? तो इसका मतलब इन्होंने T से बनाया है V, अब देखिए T के बाद V कैसे आ सकता है? T में आप कितना अड़ करेंगे? T अलफाबेट है, T अलफाबेट में आप अड़ करेंगे 2. यू, V आजाएगा आपका, ठीक है, Similarly, E में आप कितना अड़ करेंगे? E में भी आपको 2 एड़ करना पड़ेगा, Next, A में भी आपको कितना अड़ करना पड़ेगा? 2. Similarly, C में भी आपको कितना अड़ किया है? 2 एड़ किया है, तो हमारा पस क्या गया है? A, में हमने कितना और किया एंग Forsch में भी हमने कितना केट्ट टू एड किया sehe Creatory next इमें में भी हमने कितना अड़ किया 2 एंड लास्ट अज More not the least आज आर आर में भी हमने कितना एड़ किया 2 तो इसमें जो आपता code था ठीक है ना code था teacher और उसको decode जो किया हुआ है वो plus two two करके किया हुआ है ठीक है तो आपका अब same matter में हमने मैनु में children को करना है ठीक है अब children को किस तरह से हम लिखेंगे अब children को इस code में कैसे लिखा जाएगा तो अब विस्सी बात है इसमें हर alphabet में हम क्या add करेंगे two ठीक है तो अगर हम c में two add कर देते हैं तो c के बाद क्या आता है हमारा d e h i j i j k के आगे आपका l m n d e f r s t e f g n m o p okay so our option which is coming is this that is हमारा होना चाहिए आपके पास e j k n f g p okay n f t g p our option d will be correct okay so in this way you will find coding decoding ठीक है तो अगर आपको जो भी word दिया होगा ठीक है certain code में teacher को इस तरह से लिखा जाता है तो similarly आपने children को भी same उसी code में बनाना है okay now the next question this question was asked in bank pew exam okay in a certain code loot l u t e is written as m u t e and fate is written as gate g a t e how will blue be written in that code okay तो अभी यहाँ पर क्या दिया हुआ है एक certain code है जिसमें हम loot को लिखते हैं l u t e को लिखा जाता है आपका पैटरन जो common क्या note कर रहे हैं देखिए u t e यह change नहीं हो रहा है first letter आपका increment हो रहा है बन के साथ देखिए l के बाद अगर हम l में one plus करते हैं तो ठीक है but u as it is आगया t as it is आगया e as it is आगया similar manner में यहां देख लिए f में अगर हम one plus कर रहे हैं तो जी आ रहा है but बाकी जो आपके सेम है a t e वो सेम रपीट हो रहा है ठीक है तो वैसे ही आपका c b के बाद क्या आता है अगर हम उसमें एक add करेंगे तो वो आजाएगा हमारा c और बाकी similarly l u e हम ऐसे ही लेख देंगे तो हमारा क्या बन जाएगा c l u e okay so our option a will be correct that is c l u e okay now question number three is in a certain code fish is written as fish को कैसे लिखा जाता है fish को लिखा जाता है आपका e h r g how jungle will be written in that code ठीक है तो जिस तरह से fish को हमने e h r g लिखा है तो हम जंगल को क्या लिख सकते है okay and the option which are given i t m k d d k d i t n f k d k v o h m f t i m f k d okay now start देखिए fish f i s h fish को हम लिख सकते हैं e h r g अब विस ही बात है देखिए f अगर f में से हम sift rs k कर देंगे तो हमारे पस किया जायेगा g similarly h में से sai sub track कर देंगे तो आजाएगा sorry i में से से थो h ंठीक है न तो आप यहां से भी कर सकते हैं जाहे i i के बाद f h ए के बाद i r के बाद s ch k k e b a d t k in sub तो आपको यह जो है वर्ड मिला है ठीक है तो similarly जो आपको निकालना है जंगल जंगल में से भी आपको एक एक जो है सब्ट्राक करना है तो आपको मिल जाएगा जे में से अगर हम वन सब्ट्राक करते हैं तो आता है आई ओके ठीक है वैसे ही अगर हम यू में से एक सब्ट्राक करते हैं तो हमें मिलता है ठीक है similarly if we subtract one from N तो हमें मिलता है M ठीक है तो अगर आप ध्यान से देखें देखें आप्शन आई टी एम हमें पहले ही पता चल गया आई टी एम ए तो आपको further सारे निकालने की जरूरत नहीं है ठीक है अपना time बचाना आपने ठीक है L में से एक सब्ट्राक करेंगे तो आपका K आजाएगा और similarly E में से एक सब्ट्राक करेंगे तो आपका D आजाएगा okay so option A is correct okay now the next question is in a certain code favor is written as EBU-PTS how is danger be written in that code okay तो किस तरह से लिखा हुए favor को लिखा हुए EBU-PTS आपको वैसे ही danger को लिखना है ठीक है and the option which are given is CBFFDS, CBMHDS, EBFHDS and EBHHFS okay now let us start हमें गिवन है favor ठीक है favor को लिखना है आपने EBU-PTS अब देखिए अब अगर first alphabet की बात करने तो first alphabet में हमने क्या किया हुए subscribe किया हुए अगर हम F में से 1 को subscribe करें तो हमार पस E आ जाता है ठीक है वहीं second alphabet आपके पास क्या आया हुआ है A के बाद B तो यानि इसमें हमने क्या add किया हुए इसमें हमने one add किया हुए ठीक है R के बाद हमारा S आता है तो R plus 1 S मतलब इसमें क्या alternatively एक बर माइनस हो रहा है एक पर प्लस हो रहा है माइनस हो रहा है प्लस हो ठीक है तो similar manner में आपका danger भी बन जाएगा तो देखिए दो option तो आपके C से start हो रहे है और दो option आपके E से start हो ठीक है तो हमारे first से ही हमें answer का पता चल जाएगा कि कौन से दो options है ठीक है तो देखिए हमें पता है first वाले में से हमने क्या करना है one subtract करना है ठीक है तो अगर हम first वाले में से one को subtract करते हैं तो हमारे पस आएगा C तो obviously बात है या तो answer A correct है या answer आपका B correct है अब हमें क्या करना पड़ेगा next वाला obviously बात है दोनों में seven same ही दे रखा है B तो इसमें तो हमने plus one कर दिया A में plus one किया तो हमारे पस आगया B similarly N में से हमने minus one करना है ठीक है तो हमें answer पता चल जाए क्यों क्यों क्योंकि इसका answer अलग है और इसका answer अलग है ठीक है तो अगर हम N में से minus one करते हैं तो हमारे पस आ जाता है M तो हमें directly पता चल गया our option B will be correct ठीक है तो हमें further करने की जरूरत नहीं पड़ेगी आप time बचा सकते है अपना कैसे आप अपना time बचाएं जहां जहां तरीका है देखिए आप पूरा भी निकाल सकते हैं ऐसी कोई बात नहीं अगर कहीं ऐसा होता है आपको कहीं doubt होता है तो पूरा निकालिए बट जहां पर आप time बचा सकते हैं वहाँ पर आपने time बचाना है ताकि आप और questions को attempt कर सकें ठीक है आप इसको कर सकते हैं दुबारा आगे plus one करेंगे तो आपका h आ जाएगा minus one करेंगे तो आपका d आ जाएगा similarly r में plus one करेंगे तो you will get s तो यह हमारा option आगे ठीक है तो आ आपने किस तरह से आप अपना time बचा सकते हैं time आप इस तरह से बचा सकते हैं की आप options को धेहन से देखिए कहीं बढ़र आसे होते हो options ऐसे होते हैं आपका first alphabet निकालते ही पूरा answer पता जाता हो आपको क्योंकि ऊसमेंī सारे first के first alphabet तो हमें पूरा निकालने की जरूरत भी नहीं होती है, ठीक है, बट हाँ, ऐसा होता है, कभी आपको लगता है, कि आपका मिस्टेक हो गया कुछ, तो आप निकाल सकते हो, ठीक है, वरना आप जितना कम समय लेंगे, तो आपके लिए बेनिफिट होएगा, ताइम बचेगा, तो आप और ज्यादा क्वेशन अटेम्ट कर पाएंगे, ठीक है, यही इसमें, शॉर्ट ट्रिक्स क्वेशन करने की यही होती है, कि आप ताइम मैनेज कैसे करें, और ताइम मैनेजमेंट के सबसे अच्छा तरीका है, कि आप आंसर तो निकाले ही निकाले, पर साथ में आप और आप्शन के साथ एर, हाउ इस विंटर बे रिटन इन दाट को, ठीक है, जिस तरह से समर को रनर लिखा गया है, सेम वे में रिटन को क्या लिखा जाएगा, तो क्या लिखा जाएगा, अप्शन ए अए एस, बी इस, वी आ, ओ, यू, ए आर, नमबर सी इस, डबल्यू, ए, ल, ए, ल, के, ए, hand number D is S U F F E R, ठीक है, तो क्या लिखा जाएगा, let us start, summer is written as runner, summer को क्या लिखा गया है, runner, ओके, now let us see, देखे सबसे पहले, अगर हम S में से 1 सब्ट्राक करते हैं, तो हमारे पास क्या जाएगा, R आ जाएगा, ठीक है, ओके, यहाँ पर आपका U है, यह भी U है, यहाँ पर second word में कोई change नहीं है, आपका second alphabet में, ठीक है, third की बात की जाए, तो third में क्या है, आपका plus one कर दिया है, third में plus one किया हुआ है, fourth में क्या किया है, M के बाद N, इसमें भी plus one किया हुआ है, यानि आपका जो third है, और जो fourth है, वो plus one, one की relation में आ रहा है, ठीक है, similarly, जो आपका last में है, E R, उसको as it is written कर दिया है, तो इसमें बहुत सारे option जो है, एक साथ लग रहे हैं, क्या, first लग रहा है कि आपका first जो alphabet होगा, ठीक है, उनमें जो relation है, वो minus one का relation है, second वाले को हम as it is रखेंगे, जो third, आपका third और fourth वाला है, उसमें क्या करा है, increment of one, ठीक है, M के बाद क्या आत है, आपके पास N, M के बाद आता है N, और जो last के दो हैं आपके, fifth और sixth position पे हैं, उनको as it is रखा गया, ठीक है, तो same आपने किसके उपर निकालना है, winter, okay, तो now let us start, सबसे पहले तो आपको minus one करना है, अगर हम W में से minus one कर देते हैं, तो आपके पास क्या आजाएगा, V, okay, V के बाद ही आता है, W, okay, तो option देखिए, option B will be correct, ठीक है, तो आपको देखिए, first निकाल के पता चल गया, आपको rest निकालने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है, तो इस तरह से अगर आप relation एक बार निकाल लेते हैं, ठीक है, इसको ध्यान से, तो आपको आगे निकालने की जरूर हमारा as it is आएगा, third or fourth increment of one होगा, तो यह आपका as it is आजाएगा, okay, third or fourth increment of one होगा, तो n के बाद आता है आपका o, d के बाद आता है आपका u, ठीक है, और last के as it is आजाएगा, okay, so our option B will be correct, okay, तो इस तरह से आप इसमें coding और decoding करते हैं, okay, so that is all about for today, if you are having any doubt anywhere, leave the comment below and do like and subscribe our channel, thank you so much